इस फेशियल के आगे हज़ारों वाला फेशियल भी फेल है दोस्तों। हाइड्रा फेशियल हो, ऑक्सी फेशियल हो, चाहे कोई सा भी फेशियल हो, इस होममेड फेशियल से आपका हज़ारों लाखों वाला फेशियल भी फेल हो जाएगा। और ये एक तरीके से हम स्क्रब फॉर्म में बना रहे हैं, इसे आप फेशियल ही कहेंगे। इसे बनाने के लिए मैंने चावलों को बारीक दरदरा पीसा है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं। चार चम्मच मैंने यहाँ पर चावल लिए हैं बारीक पीसे हुए, एक चम्मच एलोवेरा जेल लिया है। उसके बाद चार ढक्कन मैंने यहाँ पर ग्लिसरीन लिया है, जो कि मॉइस्चराइजिंग का काम करेगा। यहाँ पर चावल के फ़ायदे आप सभी को पता है, हमारी skin वाइटिंग में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। और ये जो स्क्रब है या फिर या फेशियल स्क्रब है, ये प्रोफेशनल तरीके से बता रही हूँ मैं आपको, आप इसे बनाकर बेच भी सकते हैं। उसके बाद जो लास्ट इंग्रेडिएंट मैंने यहाँ पर ऐड किया है वो बॉडी वॉश। आप कोई भी बॉडी वॉश यूज़ कर सकते हैं। आप अगर पार्लर चलाते हैं, सैलून चलाते हैं, तो आप इस प्रकार का स्क्रब बनाकर अपने कस्टमर पर अप्लाई कर सकते हैं। इसके रिज़ल्ट आप जो मार्केट से लेकर आते हैं उससे भी ज़्यादा अच्छे आते हैं, क्योंकि इसमें चावल पिसे हुए हैं, प्लस एलोवेरा जेल है और ये आपकी skin को बिल्कुल कोरियन ग्लासी कर देता है। आपकी skin पर दाग धब्बे हो, डार्क स्पॉट हो, एक्ने हो, चाहे कोई भी प्रॉब्लम हो, सारी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन सिर्फ इस एक फेशियल से मिल जाता है। अगर आप घर पर कर रहे हैं, होममेड बना लीजिए, इसके रिज़ल्ट इतने ज़्यादा अमेजिंग होने वाले हैं। अगर आपको पिंपल्स होंगे और सबसे ज़्यादा जिन्हें ब्लैक हेड्स और वाइट हेड्स की प्रॉब्लम है, उनके लिए तो ये रामबाण इलाज है। इससे अच्छा कोई इलाज उन लोगों के लिए हो नहीं सकता। वैसे तो आप सभी को पता है कि चावल के फ़ायदे हमारे बालों और चेहरे दोनों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं। आपने काफ़ी जगह सुन रखा होगा, देख रखा होगा कि चावल हमारे skin के लिए कितना ज़्यादा उपयोगी होता है, लेकिन हमने यहाँ पर चावल का स्क्रब फॉर्म बनाया है। अगर आपको चावल का फेस पैक बनाना है तो आपको यहाँ पर मैंने थोड़ा सा दरदरा चावल पीसा हुआ है, आप बिल्कुल चावल का पीसा हुआ बारीक आटा ले लीजिए तो आपका फेस पैक रेडी हो जाएगा। मैं आपको पूरा पार्लर किट बनाना बता देती हूँ। क्लींजर बनाना हो तो क्लींजर बनाने के लिए आप चावल के आटे के अंदर कोई भी आ, कोई भी फेस वॉश यूज़ कर लीजिए तो आपका क्लींजर बन जाएगा। और सिर्फ क्रीम बनाना है तो आपको चावल के आटे के अंदर एलोवेरा जेल मिलाना है तो आपका क्रीम बन जाएगा। तो मैंने आपको क्लींजर, स्क्रब और चारों स्टेप बता दी है, क्रीम और फेस पैक चारों स्टेप बता दी है। पंद्रह मिनट तक मैंने अपने चेहरे पर सिर्फ इस स्क्रब की मालिश की है और रिज़ल्ट आप देख सकते हैं। आप घर पर इसे बनाकर रख लीजिए, चार अलग अलग डब्बे बना लीजिए। अब मैं आपको फिर से बता देती हूँ, अगर आपको chawal ka facial घर पर बनाना है तो कैसे बनाएं वो बता देती हूँ। सबसे पहली स्टेप जो होगी वो आपकी होगी क्लींजर की स्टेप। तो आपको बारीक बिल्कुल आटे जैसा चावल लेना है, चावल के अंदर कोई भी फेस वॉश डाल देना है, ये आपका क्लींजर बनकर रेडी हो जाएगा, राइस क्लींजर। उसके बाद स्क्रब की मेथड तो आपने इस वीडियो में देख ही ली। क्रीम की मेथड में आपको क्या करना है, बारीक पिसा हुआ चावल का आटा, उसके अंदर एलोवेरा जेल या फिर कोई भी क्रीम बेस ले सकते हैं और विटामिन ई के चार से पाँच कैप्सूल और थोड़ा सा कोकोनट ऑयल भी आप ऐड कर लीजिए। ये आपका क्रीम बनकर रेडी हो गया। और फेस पैक में आपको क्या मिलाना है, चावल का आटा और गुलाब जल मिलाकर बना लीजिएगा। वीडियो को लाइक।